कोई देने के लिए आएगा लेकिन कोई देने नहीं आया आजया लोग जी चलिए धरेंदर बादवाजी ने कई आरोप लगा दिये और मैं भी आरोप लगाता हूं एक एंकर के तौर पर क्योंकि सवाल के तौर पर मैं आरोप लगा रहा हूं कि आपने भगवान राम को राज शरित्र और दुष्ट शरित्र बड़ा थिन लाइन है ऐसे लोगों को सुंदर कांट का पाठ पढ़ने से थोड़ी सद्बुद्धी आती है अभी केज्रिवाल जी का बयान सुना मैंने कि पूरे परिवार के साथ जाओं आयोध्या देखने पूरे परिवार की यह बहुत इक मंधिर बन रहा है तुमको तो बहुत अच्छा लग रही है तो मेरी नानी ने मुझे से कहा कि नहीं बेटा जो मंदिर जो राम का मंदिर hp तो की नहीं जाओंगी तो वो एक ही आदमी है भारतिय राजनीती में वो है अर्विन के जुरीबार ये उनी के शब्द है मेरे शब्द नहीं है नानीवाले उसी राली में उन्होंने ये भी कहा था कि जरा सोचो जरा सोचो अगर जवाहर पंडित जवाहर लाल लहरू स्टील अथारटी अफ इंडि सोचें कि किस थिन लाइन में इनको रखना है लेकिन एक बात है गिरगिट से भी ज्याज़ा तेज रंग बदलते हैं हमारे एंसीपी के प्रवक्ताबूत रामभक्त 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 कर रहे थे शरत पवार की मौजूदगी में जितेंदा हवाड ने क्या कहा था भग हिंदू धर्म प्रभूश्री राम इन सब को बेज़त करने में अगाली देने में और धरेंद भारदवाज जी तो ब्रामण है मैं पूछता हूं इन्ही से क्या यह यह नहीं जाएंगे खुद इनको प्रभूराम में आस्ता है लेकिन क्या केजरीवाल के बयान सही थे कि न सुन लिजे सुन लिजे सुन लिजे सुन लिजे मैं फिर यही कह रहूं भारते जन्ता पालिटी के लोगों को बगवान हनुमान से दिक्कत है अर्विंद केजरीवाल से नफरत करते करते हैं हनुमान जी के खिलाफ होगे सुन्दर कांड के खिलाफ होगे अर्विन केज्रिवान ने कहा था अपनी नानी का नाम लेका दरेंद्र जी, हमेशा चिलाने नहीं होता है, मैं आपको पूरा मौका देता हूँ, मुझे इस सवाल का जवाब दीजे कि क्या अर्विन केज्रिवान ने ये कहा था, कि मेरी नानी नहीं अनुवधा भी तोड़कर मंदिर बनायगे तो एसे मंदिर में प्रफु नहीं जाएगे यहाँ नहीं जाना चाहिए पताया जी इताजी कहता दूख जी किसी भी धारमिक स्थाल को सोड़ कर कोई धर्म कोई धार्मिक स्था नहीं सकता बगवान मिने कहीं नहीं लिखा कहीं रामाय меня прош़ की सी 2 फोड दो ये अच्छी बात नहीं है भारतिन ता पार्टी के लोग तो तो फोली की राजनीती करते हैं और पार्टी के प्रवक्ता वो याद दिलाना चाहता हूं यह कह रहें गिरगिट गिरगिट की तरह तो मोदी जी रंग बदलते हैं 700 किसान मर गए तब जाके इन्होंने किसान बिल वापिज लिया एक साल तक किसान पड़े रहें सडकों पे 700 किसानों की मिद्ध्यों के फिर मोद तो चोड़के दूसरा धार्मिक स्थल नहीं बनना चाहिए और मेरे दो लोग बैठे चूटे हुए भी वो चोटा रिचार्ज मेरे चोटा रिचार्ज बोलने वाले मेरे वो कह राम मंदिर तोड़के मजजित क्यों बनी उसका विरोत क्यों नहीं करते हैं मुह में दहीं ज धाचा जो चूटा वो मस्जिद नहीं धाचा था जहां पिछले सो वर्षों से कोई नमाज नहीं पड़ी गुई थी मुह में दहीं जम जाती है अपना मंदिर तोड़के वहां मस्जिद बनाए गई थी बाबर ने बनाया था क्या वो सही था इसी कितल लड़ाई लड़े 15 पुजारियों को बारे मैं नहीं सोचेंगे मैंने पर सो कल भी का था कि जहां-जां सुंदर पार्ट करौंश का पार्ट कर्वारे हो ने वह कान Pilsy कमसे कम करवा दो नहीं पान पर नहीं उससे